दोस्तों, बिहार पुलिस इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे भर्ती को लेकर जो है बड़ी अपडेट निकल कर आ चुकी है। अभी आप देखेंगे तो यहाँ पे जो है एक लिंक जारी किया गया है। इस लिंक में आपको क्या जानकारी यहाँ पे देना है और ये सबको करना जरूरी है, किसको करना है किसको नहीं करना है इसकी भी हम जानकारी देंगे। लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे तो आपके ईमेल आईडी पे ना एक जो है एसएमएस भी आ गया होगा। कुछ इस प्रकार से आपको एसएमएस देखने को मिल रहा होगा कि ये आपको जो है करना है और यहाँ पे ये विज्ञापन संख्या, ये आपकी जो बात हो रही है इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों पे जो भर्ती आई है ना, उसके रिगार्डिंग यहाँ पे बात हो रही है। तो इसी को लेकर हम यहाँ पे आपको समझाएंगे कि ये क्या अपडेट है और कैसे आपको क्या करना होगा, कब तक करना होगा। अगर आप ये नहीं करेंगे तो मे बी हो सकता है आपका फॉर्म भी रिजेक्ट हो जाए आगे चल के। तो सबको करना ज़रूरी है और वीडियो को आप लास्ट तक देखिए। बस आपसे यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अगर आप अच्छे से समझ लेंगे ना तो आपकी सारी जो है डाउट्स क्लियर हो जाएंगी। बिहार पुलिस इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे भर्ती को लेकर दो अपडेट आपको बताएंगे। एक जो ये लिंक आया हुआ है और जो आपको एसएमएस आ रहा है, ईमेल आ रहा है उसको लेकर, और दूसरा अपडेट हम बताएंगे। आप सबको पता है परीक्षा हो गया, रिजल्ट का डेट कब आपका होने वाला है, मतलब रिजल्ट कब कब तक आपके आने की संभावनाएं हैं। तो पूरी जानकारी हम आपको जो यहाँ पे बताएंगे, वीडियो को लास्ट तक देखिए। देखिए सबसे पहले हम आपको यहाँ पे बताते हैं कि ये जो इंपॉर्टेंट नोटिस है ये कुछ इस प्रकार से आपका आ रहा है। अब यहाँ पे ये नोटिस किन को आ रहा है, देखिए ये नोटिस आपके ईमेल पे भी आया होगा, कुछ इस प्रकार से आपको ईमेल आ रहा है। मैंने ईमेल जो है प्रिंट आउट करवाया हुआ है। अब यहाँ change your category from SC to EBC, अब यहाँ पे ना कैटेगरी चेंज करने की बात कही जा रही है, समझ रहे हैं ना। मतलब अगर कोई कैंडिडेट्स एससी था तो उनको ईबीसी कर दिया गया है। अब ये कौन लोग हैं तो देखिए यहाँ पे मैं बताया गया है, माननीय उच्च न्यायालय नई दिल्ली द्वारा सिविल अपील, ये अपील संख्या है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विचार मंच बिहार बनाम ये राज्य सरकार एवं अन्य दिनांक को पारित न्यायादेश के आलोक में बिहार सरकार, मतलब आप सबको पता है ना यहाँ पे ना कुछ कैटेगरी को, मतलब कुछ जाति को ना क्या किया गया ना, वो पहले एससी से बिलोंग करते थे। किससे बिलोंग करते थे? एससी से। उनको चेंज करके अब ईबीसी कर दिया गया, उनको ईबीसी बना दिया गया है। तो अब इस केस में आपको तो यहाँ पे बदलाव तो करना होगा ना। तो यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि केंद्र चयन, यहाँ ऊपर में मैटर लिखा गया है कि जो है माननीय उच्च न्यायालय नई दिल्ली द्वारा जो है यहाँ पे इस प्रकार से जो है मतलब ये पारित किया गया न्याय, मतलब ये जो है नियम बनाया गया। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो बताया गया केंद्र चयन पार्षद सिपाही भर्ती विज्ञापन संख्या इतना के अंतर्गत सिपाही के इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों पर तांती तातवा, मतलब ये एक जाति है, जो भी कैंडिडेट्स तांती तातवा है, ध्यान दीजिएगा किनको करना है समझ लीजिए, किनको यहाँ पे मॉडिफिकेशन करना है समझ लीजिए। तांती तातवा जाति से संबंधित सभी उम्मीदवारों, मतलब जो इस जाति से संबंध रखते हैं उन सभी के लिए इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण यहाँ पे जो है निर्देश जारी किया गया, जिन्होंने अपने ऑनलाइन आवेदन में अनुसूचित जाति आरक्षण कोटि का दावा किया है, को यह निर्देश दिया जाता है कि वे पार्षद की वेबसाइट पर बिहार पुलिस टैब के अंतर्गत दिए गए वेब लिंक, ये आपका एक लिंक मैं दिखाऊंगा, पर जाकर अपना रजिस्टर नंबर और यहाँ पे मोबाइल नंबर, जन्मतिथि दर्ज करके लॉगिन करते हुए दो नौ से लेकर आठ नौ तक अपनी आरक्षण कोटि अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुसूची वन में अवश्य सुधार कर लें। यानी अब आपको ना ईबीसी क्या करना है, चूज कर लेना है। जो भी जो है तांती तातवा यहाँ पे जो कास्ट था उनको जो है यहाँ पे क्या कर लेना है, पहले तो वो एससी से फॉर्म भरे होंगे, अब उनको ईबीसी कर लेना है। अब इसके लिए कैसे करना है ध्यान दीजिए। अब यहाँ पे ये भी ध्यान देना है, अब आपको ना नॉन क्रीमीलेयर जो रहित प्रमाण पत्र होता है ना, वो भी आपको यहाँ पे क्या होगा, सबमिट करना होगा। तो आप नॉन क्रीमीलेयर सर्टिफिकेट बनवा लेंगे और अभी आप फॉर्म भर दीजिए। पहले तो आप यहाँ पे चेंज कर लीजिए, फिर आप बाद में बनवा सकते हैं, अगर पॉसिबल हो तो अभी बनवा लीजिए, ठीक है ना। तो ये चीज़ आपको करना है। तो समझ में आ गया, जो भी तांती तातवा ऐसी कैटेगरी है उनको लॉगिन करना है इस वेबसाइट पे, और लॉगिन करके उनको क्या करना है, अपना जो है कैटेगरी को चेंज करना है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर आप ये नहीं करेंगे तो मे भी हो सकता है कि आपका जो यहाँ पे मतलब फॉर्म रिजेक्ट हो जाए। तो किन को करना है, तो जो भी मतलब तांती तातवा जाति से है वो एससी कैटेगरी में पहले फॉर्म भरे थे, उनको क्या करना है, ईबीसी करना। अब कैसे करना है समझिए, ये आपका इंपॉर्टेंट लिंक है, यहाँ से भी आप नोटिस को डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। सेम नोटिस आपके ईमेल पे भी आ गया होगा, मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ। ये देखिए, ये सेम नोटिस है, देख रहे हैं ना, सेम जानकारी यहाँ पे बताया गया है। आप यहाँ पे जो है बताया गया कि दो तारीख से लेकर आठ नौ तक आप जो है ये कर लीजिएगा। आपको मेल भी आ गया होगा। तो ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है कि दिनांक इतना तक सुधार नहीं किया जाता है तो वैसे उम्मीदवारों को अभ्यर्थित्व पर पार्षद निर्णय लेने हेतु स्वतंत्र होगा। मतलब ये पार्षद क्या करेगा ना, आपकी फॉर्म को रिजेक्ट भी कर सकता है, वो स्वतंत्र है, कुछ भी निर्णय ले सकता है। तो इसीलिए आप सभी लोग जो है इस तरह के कैंडिडेट्स हैं, ताती तातवा है, तो अपना कैटेगरी जरूर चेंज करें। अब कैसे चेंज करना है देखिए, इस पर जैसे क्लिक करेंगे सीधे आपका इस प्रकार से एक पॉपअप विंडो ओपन होगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे इस प्रकार से जो है आपका आएगा। यहाँ पे अपना रोल नंबर या मोबाइल नंबर कोई एक लिखेंगे, डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, कैप्चा कोड यहाँ भरेंगे और सबमिट करेंगे। सबमिट करते ही फ्रेंड्स आपका क्या होगा, लॉगिन खुल जाएगा और वहाँ पे आपको जो है ना पहले एससी होगा, अब उसको चेंज कर लेना है ईबीसी। ध्यान रहे ईबीसी कर लीजिएगा और ईबीसी करने के बाद से फॉर्म को सबमिट कर देना है। अब मेरे पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है किसी का तो मैं नहीं दिखा पाऊंगा, तो आप लोग कर लीजिएगा। तो सिर्फ इन्हीं को करना है जो तांती तातवा से थे, उनको जो है एससी से हटा के अब ईबीसी में डाल दिया गया है कैटेगरी में, तो उनको जो है ये ज़रूर कर लेना है। अब बात आती है फ्रेंड्स की बाकी लोग को क्या करना है, हमको मेल आया है तो बाकी उनको ध्यान नहीं देना है। जिनके पास अगर मान लीजिए वो तांती तातवा नहीं है और उसके बावजूद भी उनको मेल आ गया है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है, वो कुछ भी नहीं करेंगे, बस पढ़ के छोड़ देंगे, समझ रहे ना। इन्होंने सबको मेल डाल दिया होगा, लेकिन जो तांती तातवा है उन्हीं को करना है, समझ रहे ना। तो ये आप कर लीजिएगा। अब बात आती है कि आपका एग्जाम का जो है रिजल्ट कब आने वाला है। अब एग्जाम के रिगार्डिंग हम बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दैनिक भास्कर का ये जो है रिपोर्ट है, उनतीस अगस्त के डेट में नोटिस जारी हुआ है, जिसमें क्या बताया गया है कि सिपाही बहाली एक पद के लिए पैंतालीस दावेदार, दो माह में आएगा रिजल्ट, छठे चरण की परीक्षा में अड़सठ फीसदी अभ्यर्थी हुए शामिल। अब यहाँ पे क्या बताया गया है कि सिपाही भर्ती के छठे और अंतिम चरण की परीक्षा बुधवार को समाप्त हो गई। केंद्रीय चयन पार्षद की ओर से ली गई इस छठे चरण की परीक्षा के दौरान कदाचार करने के आरोप में छह अभ्यर्थियों को गिरफ्तार किया गया। इसमें नालंदा के तीन अभ्यर्थी गिरफ्तार किए गए। ब्लूटूथ से नकल और दूसरे के स्थान पर परीक्षा देने का आरोप है। पूर्वी चंपारण, अररिया, कटिहार में एक एक परीक्षार्थियों को दूसरे के स्थान पर परीक्षा देते हुए गिरफ्तार किया गया। छठे चरण में पैंसठ अड़सठ फीसदी अभ्यर्थी शामिल हुए। लिखित परीक्षा का परिणाम अगले दो माह में आने की उम्मीद है। प्रथम चरण के अंतिम चरण तक कदाचार करने के आरोप में उनसठ अभ्यर्थी संलिप्त पाए गए हैं। यानी इस बार जो भी मतलब गिरोह था नकलची वाले लोग, उनका जो है यहाँ पे इस बार काफ़ी ज़्यादा जो है देख ही सकते हैं, उनसठ अभ्यर्थियों का जो यहाँ पे पकड़ा गया है। अब यहाँ बताया गया कदाचार करते छः गिरफ्तार यहाँ पे हुए हैं। इसमें बताया गया कि बिहार पुलिस के इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों के लिए इस साल अगस्त में छः चरणों में परीक्षा हुई। इस परीक्षा में कुल सत्रह लाख सतासी हज़ार सात सौ बीस अभ्यर्थियों ने आवेदन दिया था। नौ लाख तिरसठ हज़ार पाँच सौ तिरसठ अभ्यर्थियों ने ही परीक्षा दी। लिखित परीक्षा में एक पद के लिए पैंतालीस अभ्यर्थी के बीच प्रतियोगिता है। मतलब एक जो आपका पद है ना, उसमें पैंतालीस लोगों के साथ फाइट है। यानी एक पद पाने के लिए पैंतालीस लोग यहाँ पे लड़ाई लड़ेंगे, समझ रहे हैं ना। तो कट ऑफ थोड़ा इस बार जो है हाई देखने को मिल सकता है। तो कट ऑफ से आपको नहीं डरना है, जैसे रिजल्ट आएगा हम आपको एक अलग से वीडियो बना के बता देंगे। और मेरा मानना है कि ये आपका अक्टूबर चल रहा है, तो अक्टूबर और नवंबर हो सकता है कि हमें जहाँ तक लग रहा है अक्टूबर लास्ट तक जो है कहीं ये लोग जो है आपका रिज़ल्ट दे दें और नवंबर में आपका फिजिकल का भी डेट आ जाए, क्योंकि ठंडी में फिजिकल ही होता है ज़्यादातर। तो नवंबर से दिसंबर के बीच आपका जो है फिजिकल होने की पूरी संभावनाएं हैं। या हो सकता है अगर नवंबर दिसंबर में नहीं हो पाता तो जनवरी में आपका फिजिकल होने की पूरी पॉसिबिलिटी है। और आपका अगर नवंबर में या दिसंबर में अगर रिज़ल्ट आता है तो ये आपका रहने वाला है। और आप लोगों से मेरा मतलब आग्रह है कि जो भी कैंडिडेट्स कॉन्फिडेंस लग रहे हैं कि मेरा रिजल्ट हो जाएगा, वो फिजिकल की अपना जो है तैयारी अभी से स्टार्ट कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, फिजिकल की तैयारी स्टार्ट कर दीजिए। और यहाँ पे ना आपको फिजिकल जो है टफ होने को देखने को मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पे आपका जो है ठंडी में मौसम है, तो अभी से आप प्रैक्टिस में लगेंगे तभी जाके आपका फिजिकल निकलने वाला है। तो ये आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो दो महीने के अंदर रिजल्ट आएगा। आशा करता हूँ आपको जानकारी समझ में आया होगा इसके रिगार्डिंग। और जो भी तातवा तातवी मतलब जो जाति हैं उनको जो है आप ईबीसी ज़रूर कर लेना है। कैसे करना है मैंने आपको पूरा प्रोसेस बता ही दिया। आशा करता हूँ जानकारी समझ में आया होगा। अपडेट अच्छा लगा तो लाइक करिए, अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।